सर्दिया सुरू हो गई हैं और हलवा खाना मैकसिमिम लोगों को पसंद होता है गाजर का लगवा फेवरेट होता है और सर्दियों में ठंडी ठंडी गाजर घिसना सबको जंजट लगता है तो आज हम इसी रेसिपी को बिल्कुल आसान तरीके से बनाने जा रहे हैं प्रेशर करते हैं अजकी रेसिपी मैंने यहां पर लिहें 2 2 kg गाजर और इनको मैने अच्छे से छील कर इनका आगे और पीछे कर थोड़ा तोड़ा इसा काट दिया है दो करके मैंने इसका पानी सूखने तक अच्छे से इनको रख लिया है अब मैंने यहां पर गैस की फ्लेम को आन जो हमारे प्रेशर कोकर में फितना वैटे उसमें हमें दो तुकड़ी कर लेने हैं बाकि आप गाजरों को इसमें कोकर में डाल दीजिए और बढ़िया से हमें इसको गी के साथ मिक्स कर लेना थोड़ी दिर के लिए मीडियम फिलेम पर गैस की फिलेम हमें फिल्कुल भी तेज नहीं करनी है इसी तरीके से हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे अब यहां पर हम एक काम और कर लेते हैं मैंने यहां पर लिया है हरी इलाइची 5-6 हरी इलाइची को मैंने अच्छे से कूट लिया है और इसके छेकल को हमें फेकना नहीं है इसके छिलके को हम अभी इसी समय डाल लेंगे प्रेशर को करके अंदर और इसके जो बीज है उसको हम बाद में यूज करेंगे जो मैं आपको आगी वीडियो में बता दूँगी अच्छे से हमने हिलाइची को चिकल को डाल करके बढ़ियार से हमें गाज गाजर के हलवे में हाना स्टार्ट हो गई है फ्रेंस यकीन मानिए आपके टेस्ट में बिल्कुल भी कॉंप्रोमाइज नहीं आने वाला है परफेक्ट हमारा शादियों वाला गाजर का हलवा बनकर तयार होगा अब इसी स्टेज पर हमें डाल देना है इसमें एक चुटकी नमक जिया फ्रेंस हमें इसमें डाल देना है एक चुटकी नमक जिससे हमारे टेस्ट में कोई भी चेंज नहीं आएगा इससे गाजर अपना पानी रिलीज कर देंगी और अच्छे से पकने में मददी मिलेगी गाजरों को तो फ्रेंस इस तरीके से चलाती हुए इसको हमें ढंक से पका लेना है कम से कम 5-10 मिन के लिए यहाँ पर मैं आपको गाजर को काट करके दिखाती हूं देखिए इस तरीके से बिल्कुल भी हमारी गाजरें अभी गली नहीं है अभी हमें इनको बढ़िया से पका लेना है अब प्रेशर कोकर का धकन हम बंद कर देंगी अभी बिल्कुल 2-3 हमने हलकी आज पर इसमें सेटी आने दी हैं और देखिए गाजर हमारी बढ़िया से दम पक करके तयार होगी इस तरीके से हमारी गाजर एक दम बढ़िया गल गई है और देखिए गाजर ने कितना सारा पानी रिलीज कर दिया है अब हमें गैस की फिलेम मीडिय आज पर पाल गल गल रखनी है इस तैम पर और हमें गाजरों को बढ़िया से चलाते हुए तैन पीश्य पूर्ड़ को अच्छे से भून लेना है देखे फ्रेंस गाजरों का सारा पानी सूख चुका है पानी सूख नेक वाद अम मैंने इसमें एड़ कर दिया है 200 ml दूद मैंने यहाँ पर काव मिल्क का इस्तिमाल किया है आप फुल किरीम या किसी भी दूद का जो आपके घर में आता हो उस दूद का इस्तिमाल कर सकते हैं दूद डालने को आद हमें गाजरों की फिर से बिल्कुल हलकी आच पर भुनाई करनी है देखे फ्रेंस बढ़िया से एक दम फ्लेवर फुल हमारे गाजर का हलवा बन करके तयार होने वाला है इस तरीके से हमें चलाते हुए सारी चीज़ों के अच्छे से मिक्स होने देना है और अच्छे से फिलेवर आने देना है इस तरीके से हमें बढ़िया एकदम मावा की तरह इसकी अच्छे से बुनाई करनी है फ्रेंस बिल्कुल हलकी आज़ पर हमें इसको बून लेना है डग करके आओ हमें इने बूनने दूंगी मैं इसको अच्छे से दूद सारा सूख जाए तब तक हमें बढ़िया से अपना हम गाजर के हलवे को दीमी आज़ पर हमें बढ़िया से बून लेना है देखे friends एकदम गाजर बढ़िया मैश हो गई है कोई कह सकता है फ्रेंds के हमने गाजर को बना गिसे इस हले को बना करके तयार किया है friends बिल्कुल भी compromise नहीं होने वाला है टेस्ट में बिल्कुल साथी पार्टी वाला हमारा ये गाजर का बनकर के तयार होगा और वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक बिल्कुल भी करना ना भूलें फ्रेंस गाजर के हलवे को हमें हलकी आज पर पकनी देना है इधर हम एक पैन चला देते हैं गैस के ऊपर जिसमें एक बड़िया सा हैल्दी सा तड़का तयार करेंग अमनेगी नेधर हम बिल्कुल कम आज पर हमें इसारे ड्रय फुट्स को भून लेना है सबसे लाज्टी से मैंने ऐड करी है किस्मिस किस्मिस हमें इसे बाद में इसलिए एड़ करनी है क्योंकि किसमिस फिर फूल लाती है बिल्कुल इसको टेस्ट अच्छा ही लगता इसलिए सबसे लास्ट मैंने किसमिस एड़ किये सारे तड़के को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे गाजर के हलोवे में और बढ़िया से हम इसको आ आने लग गया है देखे एक दम बढ़िया शादी पार्टी वाला मारा गाजर का हलोवा देखने में टेम्टिंग लग रहा है और जखीन वानिया आपके मुमें पाने ते जरूर ही आ रहा हो इसको देख करके अब गाजर का हलवा बनाना कोई जहँजट नहीं रहा आप एज़ी आराम से आप इस तरीके से हलवा बना सकते हैं अब यहां पर मैंने लिया है खोया या मावा इसको आप जो भी बोलते हैं यहां पर मैंने ले लिया है मावा और इसको मैं अच्छे से घिस करके इसमें डाल दूँगी आदा मावा मैंने इसमें डाल दिया है खोया और आदा में बाद में यूज करूँगी मावा डालने के बाद इसको बढ़िया से मिक्स कर लेना है और कुछ देर के लिए हमें इसको और बढ़िया से बून लेना है मावा डालने के बाद हमें इसको ज्यादा देर के लिए ढख करके नहीं छोड़ना है क्योंकि नीचे से खोया चिपकने लगेगा इसलिए हमें इसको बड़ावर से चलाते हुए बिल्कुल हलकी आज पर बढ़िया से भून लेना है अब लास्ट स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे चीनी चीनी डालने के बाद हमें ज़्यादा देर के लिए हलवे को भूनना नहीं है क्योंकि जितना भी सारा प्रोसेस आपको करना है हलवे को भूनने का वह आप चीनी डालने से पहले ही कर लिजीगा क्योंकि चीनी डालने के बाद हलवा बिल्कुल भी पक नहीं पाता और गाजरे जैसे की तैसी रहेंगी इसलिए आपको भी लास्ट स्टेज पर इसमें एड़ कर देनी है चीनी और उसको बढ़िया से पका लेना है चीनी डालने के बाद चीनी का सारा मॉस्चर सुख जाए अब मैंने इसमें एड़ कर दी हैं जो इलाइची के बीच बचे हुए थे उनको और इसमें बिल्कुल य्षय को वाला टेस्ट लाने के लिए मैंने इसमें एड़ कर दिया है थोड़ा सा जैफल घिस करके सєथ कर देता है इस तरीके से एक दम भाई बनाया है, हमने एक दम special हलवा है तो special तरीके से इसको सजाना भी तो बनता है नहीं, जैसे बाहर दुकानों पर मिलता है हलवा, ये लोग बेचते हैं उस तरीके से, इसके उपर मैंने अडाल दिया है मावा, बढ़िया से, ये रेडिमीट मावा मैं तो लीजे फ्रेंस हमारा शाधी पार्टियों वाला हलवा एकदम easy और quick बनकर के तयार है, आप भी टेस्ट कर लीजिए, फ्रेंस यकीन मानिए एकदम टेस्ट बिल्कुल बढ़िया एकदम साधी पार्टियों वाला ही आया था, इस तरीके से हलवा बनाने में, compromise बिल्कुल के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में, thanks for watching.